हे गाइस, जय हिंद। स्वागत है आपका Agri Mantra यूट्यूब चैनल पर और मैं हूं आपका दोस्त संजय विश्वकर्मा। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं AFO स्पेशल सीरीज़ के पार्ट नंबर 20 के बारे में। अभी तक 19 वीडियो हो चुकी हैं, तो जिन स्टूडेंट्स ने पुरानी वीडियोस को नहीं देखा है, चैनल पर जाकर एक बार उन वीडियोस को आप ज़रूर देखिएगा। वो सारी वीडियोस आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली हैं। एक और important information, agriculture current affairs specially for AFO exam pocket book, जिसमें आपको जनवरी 2021 से दिसंबर 2021 तक पूरे एक साल का एग्रीकल्चर का करंट अफेयर मिलने वाला है मात्र एक सौ उनचास रुपये में। एंड्रॉयड एप्लीकेशन पे ये ऑफर अवेलेबल है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहाँ से जाके एंड्रॉयड एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिएगा और पॉकेट बुक को आप परचेस कर सकते हैं। इसके साथ ही आप 20 मॉक टेस्ट को भी परचेस कर सकते हैं मात्र चार सौ निन्यानवे रुपये में, जो कि Agri Mantra टीम के द्वारा तैयार किए गए हैं। इसमें दो मॉक टेस्ट आपको फ्री में मिलने वाले हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहां से जाके आप मॉक टेस्ट को और पॉकेट बुक को परचेस कर सकते हैं। बात करेंगे प्रीवियस पार्ट में पूछे गए क्वेश्चन के आंसर के बारे में। यहाँ पर बात हो रही है removal of male bud in banana, मतलब कि केला में, बनाना में जो मेल बड को रिमूव करते हैं तो उसको डी नेवलिंग के नाम से जानते हैं। ये आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। फिर उसके बाद बात करेंगे फर्स्ट क्वेश्चन की, A I C R P on nematodes. A I C R P का मतलब है all India coordinated research project. 1957 से इसकी शुरुआत हुई थी और ये सबसे पहले ए आई सी आर पी जो है वो मेज के लिए आया था, मक्का के लिए आया था। ये इम्पोर्टेंट है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। और A I C R P nematode की बात कर रहा है तो ये आपका न्यू दिल्ली में है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है, याद रखिएगा। आगे बात करेंगे world coffee day is celebrated on. जो वर्ल्ड कॉफ़ी डे है वो कब मनाते हैं, तो एक अक्टूबर को वर्ल्ड कॉफ़ी डे के नाम से मनाते हैं, दिवस के रूप में मनाते हैं। सोलह अक्टूबर को वर्ल्ड फूड डे, विश्व खाद्य दिवस के रूप में इसको मनाते हैं। तो इन डेज़ को आप याद रखिएगा, एक क्वेश्चन यहाँ से आ सकता है। आगे बात करेंगे फर्टिलाइजर कंट्रोल ऑर्डर एक्ट कब आया था, तो 1957 में ये फर्टिलाइजर कंट्रोल एक्ट आया था। 1966 में जो है सीड एक्ट आया था। तो ये सब एक्ट से भी एग्जाम में क्वेश्चन आ जाते हैं, तो इनको आपको याद रखना है। आगे बात करेंगे Mehsana is a cross. Mehsana एक बफेलो की ब्रीड है जिसको मुर्रा और सुरती की क्रॉस करके बनाया गया है, ये आपको याद रखना है, क्रॉस काफ़ी इंपॉर्टेंट है ब्रीड्स के। फिर उसके बाद आगे बात करेंगे what is the international seed certificate colour sampling is done in one country and analysis in other country. तो ये आपका AFO में आया हुआ क्वेश्चन है और इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ग्रीन। ग्रीन कलर का यूज़ करते हैं, ये सिंपली आपको याद रखना है।
फिर आगे बात कर रहे हैं which is a natural mutant variety of coffee. Coffee की जो है म्यूटेंट वेराइटी पूछ रहा है, तो कैटोरा जो है ये आपका नेचुरल म्यूटेंट वेराइटी है कॉफ़ी की, और ये आपके आरआरबी में आया हुआ क्वेश्चन है। यहाँ क्वेश्चन डालने का मतलब ये है कि इस टाइप के क्वेश्चन की संभावना आपके एग्जाम में आने की है। आगे बात करेंगे as part of preservation of fruits and vegetables the most common method of preserving fruits with the help of sulphur is known as. Simple भाषा में बात यह है कि फ्रूट्स और वेजिटेबल को यहाँ पर आप प्रिजर्व कर रहे हो सल्फर के द्वारा, तो इसको हम क्या बोलेंगे, तो इसको सल्फरिंग के नाम से जानेंगे। बस ये यहाँ पर आंसर होने वाला है। आगे बात करेंगे क्रोमोसोम नंबर, कीवी फ्रूट होता है जिसमें क्रोमोसोम नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है, तो 58 यहाँ पर क्रोमोसोम नंबर जो है कीवी फ्रूट में यहाँ पर मिलने वाले हैं। तो कहने का मतलब ये है कि जितने भी फ्रूट्स हैं उनको आपको याद कर लेना है, उनके यहाँ पर क्रोमोसोम नंबर आपको याद कर लेना है। आगे बात करेंगे national research centre for horse, यह कहाँ पर है, इसको शॉर्ट में एनआरसी के नाम से जानते हैं, नेशनल रिसर्च सेंटर एनआरसी के नाम से भी जानते हैं। ये यहाँ पर कहाँ, ये आपका कहाँ पर है, तो ये आपका हिसार में है। हिसार कहाँ पर है, हरियाणा में है, ये आपको याद रखना है। अगर आपको सीरीज़ वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक करते चलिएगा, दोस्तों के साथ शेयर करते चलिएगा। अगर आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे तो हम कोशिश करेंगे कि आपके एग्ज़ाम तक हर दिन आपको ऐसे ही क्वालिटी वीडियो दे सकें। बात करेंगे इथेनॉल की, तो इथेनॉल कहाँ से ऑब्टेन करते हैं, तो इसको आप शुगर केन से, गन्ने से इसको ऑब्टेन करते हैं, ये आपको याद रखना है। फिर आगे बात करेंगे डिबलर की। डिबलर क्या है, ये आपका एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग का क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन बनता है। डिबलर जो होता है प्लांटर के रूप में काम करता है, एक प्लांटर का ये टाइप होता है, ये यहाँ पर आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है। राइट आंसर होगा आपका यहाँ पर प्लांटर। फिर उसके बाद आगे बात करेंगे according to NABARD what is the capacity of medium sized godowns. मतलब कि नाबार्ड के अकॉर्डिंग अगर मीडियम साइज़ का जो गोदाम है, गोडाउन्स है, तो उसकी मैट्रिक टन के अकॉर्डिंग उसकी कैपेसिटी क्या होनी चाहिए। तो आपको याद रखना है कि 500 मैट्रिक टन भी कैपेसिटी होती है, 1000 और 1500 और 2000, यानी कि ऑल ऑफ दीज यहाँ पर राइट आंसर होने वाला है। अच्छा क्वेश्चन है, इस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिलते हैं। आगे बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 13 की। यहाँ पर बात हो रही है degraded forest land with canopy density less than 10%। मतलब कि कैनोपी का मतलब होता है कि ये आपका प्लांट है, मतलब ये आपका, ये आपका जो है एक पेड़ है, पौधा है, ठीक है। तो इसकी जो स्ट्रक्चर है, इसका जो पूरा जो इलाका है, ये, ये जो रेड सर्कल में आपको दिख रहा है, इसी को हम कैनोपी कहते हैं। अगर ट्री की कैनोपी 10% से कम है तो उसको स्क्रब के रूप में जानते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिलते हैं। फिर उसके बाद आगे बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 14 की। यहाँ पर बात हो रही है soil less cultivation of plant is known as, यानी कि मिट्टी रहित आप मतलब पौधे को उगा रहे हो बिना मृदा के, मृदा रहित माध्यम यहाँ पर है, तो इसको हम हाइड्रोपोनिक्स बोलते हैं, ठीक है। इम्पॉर्टेंट है ये, इस टाइप की टर्मिनोलॉजी एग्जाम में आपको देखने को मिल सकती है।
फिर उसके बाद बात करेंगे शुगर केन की ट्रेंच मेथड की, ठीक है। ट्रेंच मेथड को खाई विधि के नाम से भी जानते हैं हिंदी में। शुगर केन यानी गन्ना की ये प्लांटिंग मेथड है। ये मेनली कोस्टल एरिया में की जाती है। ये कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है और मेरे हिसाब से ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको इसको याद रखना है, ठीक है। इसके बाद आगे बात करेंगे क्वेश्चन नंबर सोलह की। यहाँ पर बात हो रही है हस्कलेस वेराइटी ऑफ बार्ले। तो बार्ले की जो हस्कलेस वेराइटी होती है वो होती है आपकी डोलमा। ये इंपॉर्टेंट है, ये पूछता है, ठीक है, डोलमा। फिर उसके बाद कैलाश भी आ जाती है एक वेराइटी, ठीक है, ज्योति एक वेराइटी आ जाती है। ये सब पहाड़ी क्षेत्रों के लिए जो हिली एरियाज़ होते हैं उनके लिए काफ़ी अच्छी ये वेराइटी मानी जाती हैं बार्ले की, ठीक है। उसके बाद आगे बात करेंगे क्वेश्चन नंबर सत्रह की, फर्स्ट एग्रीकल्चर सेंसस, यानी कि पहली जो एग्रीकल्चर की जनगणना हुई थी, जनगणना ना सॉरी गणना जो हुई थी, सेंसस जो हुई थी वो कब हुई थी? तो ये आपकी उन्नीस सौ सत्तर इकहत्तर के आसपास हुई थी, ये आपको याद रखना है, ठीक है। पहली पशु जनगणना जो थी, एनिमल सेंसस जो थी, वो उन्नीस सौ उन्नीस में हुई थी। तो ये भी कुछ टर्मिनोलॉजी है जो आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आंसर होगा उन्नीस सौ सत्तर, उन्नीस सौ सत्तर से इकहत्तर के आसपास, ठीक है। फिर उसके बाद आगे बात कर रहे हैं at field capacity the value of P F, ठीक है। पी एफ की जो कॉन्सेप्ट है वो मॉइस्चर से रिलेटेड है। पी एफ वैल्यू की हम बात कर रहे हैं तो ये किससे रिलेटेड है? मॉइस्चर से रिलेटेड है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। तो यहाँ पर किसकी बात कर रहा है? फील्ड कैपेसिटी की यहाँ पर बात कर रहा है, तो 2.5 पी एफ वैल्यू होती है फील्ड कैपेसिटी पे, ये आपको याद रखना है, अच्छा क्वेश्चन बन सकता है। फिर उसके बाद आगे बात कर रहा है के वी के की क्रेडिट की, किसकी सक्सेस की। के वी की यानी कि कृषि विज्ञान केंद्र, ठीक है, फार्म साइंस सेंटर के नाम से भी इसको जानते हैं। 1974 में इसकी शुरुआत की गई थी, पौंडीचेरी से इसकी शुरुआत की गई थी। फर्स्ट के वी की 1974 पौंडीचेरी में आया था और ये तमिलनाडु एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी यानी कोयम्बटूर से ये रिलेटेड था। इसका जो क्रेडिट जाता है सक्सेस का, ये चंद्रिका प्रसाद जी को जाता है और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि ये आपके AFO में आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है। फिर उसके बाद बात करेंगे क्वेश्चन नंबर बीस की, the most serious pest of Bengal gram, यानी चना का सीरियस पेस्ट क्या होता है? तो पॉड बोरर यहाँ पर होगा, क्योंकि जितनी भी लेग्यूमिनस क्रॉप हैं सब में पॉड लगते हैं और यहाँ पर पॉड बोरर की समस्या ज़्यादा देखने को मिलती है। तो गाइज ये हो गए top twenty question. I hope आपको क्वेश्चन और इम्पोर्टेंट फैक्ट्स पसंद आए होंगे। अब हम बात करेंगे क्वेश्चन ऑफ द डे के बारे में, जिसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। क्वेश्चन है PCR technology was given by. PCR जो टेक्नोलॉजी है वो किसके द्वारा दी गई है? ऑप्शन है कार्ल इरके, कार्ल म्यूलिस, खुराना और कॉर्नबर्ग। इसमें से कोई एक सही आंसर है। राइट आंसर नेक्स्ट पार्ट में हम करेंगे डिस्कस। तो गाइज़ ये थी आज की वीडियो। आई होप आपको वीडियो पसंद आएगी। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो और वीडियो के क्वेश्चंस आपको किस प्रकार लगे अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।